हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, बेसिकली अगर देखा गया तो इस वीडियो में हम लोग दो पॉइंट्स को कवर करने वाले हैं, जो कि देखा गया तो सबसे ज़्यादा मतलब ये जो डाउट है वो भी कमेंट सेक्शन में यहाँ पे पूछे जा रहे हैं। सो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले पॉइंट नंबर वन के साथ। सो कौन सा पॉइंट है? तो आप सभी लोगों को पता है भाई कि आज के दिन तो बाजार में अच्छी गिरावट देखने को मिली। ये दिन तो कभी ना कभी देखने को मिल ही जाते, अच्छी तेज़ी देखने को मिलेगी, अच्छी गिरावट देखने को मिलेगी, ठीक है। कभी कभी बाजार बोरिंग भी रहता है, कंसोलिडेशन फेज में ना तो ऊपर जा रहा है ना तो नीचे जा रहा है। सो आज के दिन बहुत अच्छी गिरावट देखने को मिली, दो परसेंट की गिरावट है, काफ़ी अच्छी गिरावट इसको माना जाता है, ठीक है। एंड रीज़न भी हम सभी लोगों को पता ही है कि HDFC BANK के जिस प्रकार के नंबर देखने को मिले, जो कि बाजार ने इसके प्रति काफ़ी नेगेटिव रिएक्शन दिखा दिया, ठीक है। अलग अलग रीजन्स यहाँ पे रहते हैं, खास करके इनका जो मर्जर हुआ है उसके बाद जो इनके आंकड़े सामने आ रहे हैं वो अनुमान के हिसाब से हम लोग को थोड़े कम देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं एक्सपेक्टेशन के हिसाब से। एंड इसी के बाद हम लोग को ये बड़े बड़े गिरावट ये होती हुई देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो HDFC BANK तो ठहरा बड़ा बैंक, ठीक है, इसका कंट्रीब्यूशन भी इंडेक्स लेवल पे डायरेक्टली इनडायरेक्टली बड़ा है। तो इसी चीज़ के चलते भाई NIFTY के ऊपर भी इसका हम लोगों को इंपैक्ट डायरेक्टली इनडायरेक्टली आते हुए देखने को मिल जाता है। तो सबसे पहले जो मेजर रीज़न था, ठीक है, वो तो हम सभी लोगों को पता ही है कि HDFC BANK के चलते ये पूरा भूकंप बाजार में यहाँ पे हुआ है। अभी सबसे ज़्यादा पॉपुलर सवाल क्या पूछा जाता है, व्हाट नेक्स्ट, कि आगे क्या होगा, खास करके कि कल क्या होगा, ठीक है, क्या कल भी बाजार CRASH करेगा, क्या कल भी बाजार गिरेगा। तो दोस्तों ये कोई ऐसे ही हवा में बोलने वाली बात नहीं होती है, जो भी डेटा देखने को मिल जाता है उसी हिसाब से सारी चीज़ें वर्क करती है। अभी यस्टरडे की अगर मैं बात करूँ, ठीक है, तो उस हिसाब से अगर मैं कहूँ, ऑब्वियसली हिंदी में कल बोलते वक्त थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाता है, तो अगर हम यस्टरडे की बात करें तो जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि ऑलरेडी हम लोग को पता चल चुका था कि HDFC BANK के चलते कि कैसे गिरावट यहाँ पे होगी करके। सो मेजर रीज़न तो HDFC BANK ही था। तो अभी आपका फोकस वापस HDFC BANK के ऊपर ही रहना चाहिए, जिस चीज़ के चलते बाजार में हम लोग को प्रेशर देखने को मिला। जैसे कि कोविड के वक्त क्या होता था, बाजार में गिरावट यहाँ पे हुआ करती थी, तो कोविड से रिलेटेड क्या खबर निकल कर आ रही है, लॉकडाउन से रिलेटेड क्या खबर निकल कर आ रही है, जिस कारण के चलते बाजार गिरता है उसी के ऊपर आपको फोकस रखना पड़ेगा, एज सिंपल एज दैट. तो व्हाट नेक्स्ट में भी आपका फोकस कहाँ पे होना चाहिए, HDFC BANK के ऊपर। मतलब HDFC BANK का जो एडीआर है अमेरिकन बाजार में आप सभी लोगों को पता ही है, ठीक है, तो हम लोगों को मतलब day night performance HDFC bank का देखने को मिल जाएगा। डे में हमारा HDFC BANK तो हमारी NIFTY फिफ्टी सेंसेक्स में तो चलते हुए देखने को मिल जाता है, वहाँ से परफॉर्मेंस हम लोग नोट डाउन कर लेंगे। एंड जैसे हमारा बाजार साढ़े तीन बजने के बाद क्लोज हो जाता है, फिर उसके बाद शाम को अमेरिकन बाजार जैसे ओपन हो जाएगा तो HDFC BANK का ये जो एडीआर है, ठीक है, एचडीबी करके, तो उसके ऊपर आप फोकस यहाँ पे बना के रख सकते हो। अगर HDFC BANK का जो एडीआर है, अगर उसमें आज के दिन भी अगर बड़ा अगर प्रेशर अगर आ जाता है, छोटा मोटा प्रेशर चल जाता है दो तीन परसेंट, ठीक है, बट हाँ उससे भी अगर ज़्यादा गिरावट अगर आ जाती है तो डेफिनेटली फिर वापस आप कह सकते हो कि ये प्रेशर शायद से इंडेक्स लेवल पे वापस क्या हो सकता है, कंटिन्यू भी थोड़ा बहुत यहाँ पे हो सकता है। सो व्हाट नेक्स्ट में आप लोगों ने यहाँ पे क्या करना है, जो आप ये सवाल पूछ रहे थे, तो लेट नाइट, अभी लेट नाइट मतलब जो रात को अमेरिकन बाजार स्टार्ट होगा तो HDFC BANK का एडीआर के ऊपर आप लोगों का अच्छा खासा फोकस यहाँ पे रहना चाहिए। मेरा भी रहेगा, हर किसी का फोकस यही पे रहेगा, क्योंकि यही से ही हम लोग को आज के दिन की गिरावट होते हुए देखने को मिले। मैन ऑफ द मैच तो यही था। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे उसी के साथ साथ आप चाहो तो आईसीआईसीआई बैंक का भी जो एडीआर है, ठीक है, अमेरिकन बाजार में आप देख सकते हैं न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज की बात हो रही है, ये तेईस रुपये नहीं है, तेईस डॉलर की बात हो रही है, तो उसके ऊपर भी आप थोड़ा बहुत फोकस रख सकते हो। आईसीआईसीआई बैंक कंपेरेटिवली गिरने के चांसेस थोड़े कम रहेंगे as compare to the HDFC bank, ठीक है। मेन फसाद की जड़ तो वही था, ठीक है। तो मेजर व्हाट नेक्स्ट की अगर हम लोग बात करें तो HDFC BANK का एडीआर हमारे रडार के ऊपर रहना चाहिए। आज के दिन की बात करें, दिन की मतलब रात की यहाँ पे बात करें तो इससे एक थोड़ा बहुत अनुमान लग जाएगा कि कल क्या होता है करके। एंड उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें तो अब डाउ जोन्स तो by default, Dow Jones Nasdaq की अगर हम लोग बात करें, ये तो हम लोग बाय डिफॉल्ट रडार के ऊपर यहाँ पे रखते ही है। सो ये दो तीन पॉइंट्स है जिनके ऊपर आप लोगों का फोकस रहना चाहिए। अगर डाउ जोन्स, नैस्डैक एंड वापस HDFC BANK अगर बड़ा प्रेशर अगर क्रिएट करवा देते हैं तो डेफिनेटली कल के दिन भी हम कह सकते हैं बियर्स का कॉन्फिडेंस ज़्यादा हो सकता है करके। तो ये इफ़ बट वाली बात है, क्या होता है वो तो लेट नाइट हम लोग को पता चल जाएगा। तो इसके ऊपर आप लोगों का फोकस यहाँ पे रहना चाहिए, क्योंकि आज के दिन की जो गिरावट थी एकदम एक तरफा बियर्स ने ज़बरदस्त हैमरिंग यहाँ पे कर दी। मेजर मेजर जितने भी लेवल थे ये तोड़ने के लिए इसी प्रकार के कारण चाहिए, वो उनको आसानी से यहाँ पे मिल गए। तो ये एक सबसे पहला वाला पॉइंट था, वो यहाँ पे मैंने कवर कर लिया। तो पॉइंट नंबर वन तो कवर हो चुका है, जो लोग इस पॉइंट नंबर वन के लिए आए थे उनके लिए वीडियो तो क्लोज यहाँ पे हो चुका है। देन दोस्तों अभी आ जाएंगे पॉइंट नंबर टू के ऊपर, जो कि हमेशा कॉमन सवाल यहाँ पे पूछा ही जाता है, क्योंकि जब भी बाजार टॉप लेवल पे चलता है, ठीक है, अगर यही गिरावट अगर मान लीजिए बाजार अगर कितना अठारह उन्नीस हज़ार पे होता है और इस प्रकार से गिरता, तो ये सवाल इतने ज़्यादा नहीं आते। हाँ, ये खास करके सवाल किन के ओर से आते हैं, जब बाजार टॉप पे चलता है तो काफ़ी नए प्लेयर्स हम लोग को बाजार में जुड़ते हुए देखने को मिल जाते हैं, उनके ओर से ये हमेशा सवाल यहाँ पे पूछे जाते हैं। कौन सा, कि अभी और कितना यहाँ पे गिरेगा, उसी के साथ साथ अब आगे क्या होगा, नेक्स्ट क्या यहाँ पे होगा, ठीक है। आ, सबसे ज़्यादा पॉपुलर सवाल तो यही होता है, कौन सा वाला, कि अगर देखा गया तो क्या बाजार से अभी तुरंत एग्जिट कर लेना चाहिए, बाद में हम लोग एंट्री यहाँ पे कर लेंगे। बहुत ही सिंपल सा ये कॉमन सेंस वाले ये सवाल यहाँ पे मतलब पूछे जाते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये इसके पहले भी मैं आप लोगों को बोल चुका हूँ कि इंडेक्स लेवल पे क्या होता है, उस चीज़ को देखकर अगर आप अपने पोर्टफोलियो को यहाँ पे मॉडिफाई करने जाओगे कि यहाँ पे प्लस करना है या फिर माइनस करना है, तो आप सबसे बड़े घाटे में चले जाओगे, ठीक है। क्योंकि NIFTY क्या है, उसका तो अपना काम रहता है भाई, प्लस माइनस होता रहता है, भविष्य में भी होगा। आज दो परसेंट गिरा है, एक टाइम ऐसा भी आएगा कि कभी NIFTY तीन परसेंट भी गिरेगा, ऐसा भी हो सकता है कि कभी चार परसेंट भी गिरे, हुआ है कि नहीं पास्ट में, हो सकता है। बट इसका अर्थ ये नहीं कि कोई दुनिया खत्म होती है। ये मैं इसके पहले भी आपको बहुत बार बोल चुका हूँ, बहुत बार मतलब बहुत बार। और इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल कौन सा है दोस्तों, कि बड़े इन्वेस्टर, ठीक है, बड़े इन्वेस्टर से ये एक पॉइंट सीखने लायक होता है। कौन सा वाला, देखिए बड़े इन्वेस्टर का कभी पोर्टफोलियो कॉपी नहीं करना होता है, क्यों? क्योंकि हर किसी का अलोकेशन अलग अलग होता है, रिस्क टेकिंग एबिलिटी अलग होती है। बट ये एक पॉइंट सीखने वाली होती है, कौन सा, कि कभी आपने सुना है कि बड़ा इन्वेस्टर का पोर्टफोलियो इनका करोड़ों के होते हैं, सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार करोड़, बहुत बड़े बड़े पोर्टफोलियो। कभी सुना है बड़े इन्वेस्टर ने आज क्विट कर लिया, मतलब सारे शेयर्स बेच दिए और यहाँ पे मतलब एग्जिट ले लिया, कंप्लीट हंड्रेड परसेंट एग्जिट।
कभी सुना आपने? कभी भी नहीं, ठीक है। तो ये सबसे मेजर सीखने वाली बात होती है दोस्तों। ये वाला जो बोलते हैं ना पॉइंट है कि क्या हम लोग मार्केट से एग्जिट कर ले एंड बाद में एंटर, ये सिर्फ रिटेल इन्वेस्टर ही सोचते हैं, ठीक है। तो ऐसा बिल्कुल भी सोचना नहीं दोस्तों, इससे कभी भी आपका वेल्थ क्रिएट नहीं होगा, कभी भी पैसे नहीं बनेंगे, क्योंकि मार्केट का टॉप क्या है, मार्केट का बॉटम क्या है, ये किसी को भी नहीं पता है, ठीक है। अगर यही किसी ने अगर आइडेंटिफाई कर लिया भाई बाजार का टॉप एंड बॉटम क्या है, उसी के साथ साथ शेयर का टॉप क्या है, बॉटम क्या है, ठीक है, वो तो मतलब बोलते हैं ना आप दुनिया का सबसे अमीर इंसान बन जाएगा, ठीक है। कितना सिंपल हो गया उस चीज़ के लिए, ठीक है। बहुत सारे लोग आपको बेवकूफ़ बनाते रहते हैं टेक्निकली, ऐसे लाइन भी ड्रॉ करके ये टॉप है बॉटम है, कुछ नहीं होता है दोस्तों, ये और नीचे टूटता रह सकता है और कितना भी भाग सकता है, ये सारी चीज़ें चलती रहती है, ठीक है। सिर्फ हमारा काम इतना ही होता है, मैंने बहुत बार आप लोगों को कहा है कि आपके PORTFOL में जो शेयर्स है वो एफ एस होने चाहिए, बोले तो फंडामेंटली स्ट्रांग होने चाहिए, that's it. ऐसे गिरावट के चलते वो भी गिर सकते हैं, वो भी गिरेंगे, बट कभी ऐसा नहीं होता कि वो ख़त्म हो गए करके, ठीक है। खास करके जो मैं बातें अभी बोल रहा हूँ वो एक बिगिनर के लिए है, ठीक है। ये खास करके ये चीज़ें बार-बार उन्हीं को सताती है कि और कितना गिरावट होगा और इंडेक्स कितना गिरेगा। अरे ठीक है यार, इंडेक्स गिरने दो, 20 पे गिरने दो, 19 होने दो, 18 होने दो, क्या फ़र्क पड़ता है, कोई दुनिया खत्म नहीं होती है। बीच में अभी कोविड में यही इंडेक्स 7,500 तक आया था, कौन सी दुनिया खत्म हो गई बताओ। भविष्य में भी होगा, कभी ना कभी बड़ी गिरावट होगी, बट कभी दी एंड नहीं होता है दोस्तों, क्यों इतने बड़े-बड़े लोग बैठे हुए हैं। मैंने इसके पहले भी एक वीडियो बनाकर आपको बताया था, ठीक है। अगर वो वीडियो मुझे मिल गया, एक सेकंड में देख लेता हूँ, ठीक है, ये देखो मिल गया। और तो जो तो हमारा दूसरा चैनल है FREE STOCK MARKET CLASSES, ठीक है, थोड़ा ढूंढना पड़ा, एक साल पहले ही बनाया हुआ है। कौन सा, कि ये वीडियो देख लो कि आपका जो STOCK MARKET CRASH का डर है वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। मार्केट में डर किस बात का होता है, यही होता है ना कि मार्केट गिरेगा, शेयर्स गिरेंगे। ये वाला वीडियो देखो, आपकी सारी बीमारी मतलब बोलते हैं ना हमेशा के लिए दूर हो जाएगी, ठीक है। इस वीडियो का लिंक भी मैं ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ। बेसिकली इस वीडियो में मैंने आप लोगों को क्या बताया था, एक छोटा सा एक सेकंड के लिए कुछ बात बोल देता हूँ। बड़े बड़े प्लेयर्स है, कौन, टाटा है, अंबानी है, अदानी है, ठीक है, then Birla है, गोदरेज है, किर्लोस्कर है, ठीक है। इतने बड़े बड़े हम लोग को ये अमीर लोग देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं, ठीक है। इनका पैसा किधर है, क्या बैंक के एफडी में है? पूरा पैसा शेयर बाजार में है भाई, सबके शेयर ही है ना, इसी चीज़ के चलते तो उनका वेल्थ क्रिएट होता है। तो आपको क्या लगता है ये बाजार को ख़त्म होने देंगे? बिल्कुल भी नहीं। इसलिए हमेशा याद रखना, बाजार कभी ख़त्म नहीं होता है, चाहे वो कितना भी टूटे। 2008 की मंदी आ जाए, कोई बम फेंक दे, ठीक है, कोविड जैसी चीज़ें आ जाए, हाँ वो उस वक्त वो जो रूप रहेगा वो बहुत ही डेंजरस रहेगा। दस दस तीस तीस चालीस चालीस परसेंट पचास परसेंट भी CRASH हो सकता है, बट डी एंड नहीं होगा। जिस वक्त आपको ये लॉजिक समझ में आ गया भाई, आप टिक गए बाजार में, ठीक है। इसलिए बड़े प्लेयर्स देखिए कभी एग्जिट नहीं होते बाजार में, वो हमेशा टिके रहते हैं और उनका कोई इंडेक्स से तो लेना देना होता ही नहीं है, उनका अपने शेयर से लेना देना होता है। ये तो मैं बहुत बार आपको बोल भी चुका हूँ, कल के वीडियो में भी मैंने आप लोगों के बात बोली थी कि सेंसेक्स NIFTY को देखकर कुछ नहीं होने वाला है, आपके PORTFOL में जो शेयर्स है वो अच्छे होने चाहिए। वो अगर अच्छे है तो आपको सेंसेक्स NIFTY भाई पाँच साल में डबल देता है, आपका अच्छा शेयर रहेगा वो दो साल में डबल कर दे, साल भर में डबल कर दे। एंड अगर खराब शेयर रहेगा तो फिर NIFTY तो कितना भी चला जाए, पचास हज़ार का भी हो जाए तो भी आपका पैसा तो बनने से रहा नहीं। तो ये मेजर चीज़ हम लोग को पता होनी चाहिए। हम क्या करते हैं, सेंसेक्स को देखते हैं, NIFTY को देखते हैं, ठीक है, वो एक बाजार का मूड बताता है, ठीक है। ये पॉइंट हम लोग को पता होना चाहिए। इसका अर्थ ये नहीं कि आप अपने PORTFOL में जो अच्छे शेयर चल रहे हैं उनको उड़ा दो, ठीक है, या फिर वो इस इनकेस अगर आज गिरे तो उनको बेच दो करके। इस लॉजिक के चलते अगर चल गए तो फिर बहुत ज़्यादा मुश्किलें आप लोगों को भविष्य में फेस करनी पड़ सकती है। सो बस ओवरऑल कंक्लूजन इतना ही कहना चाहूँगा दोस्तों, ये चीज़ें हमेशा चलती रहती है, ठीक है, मतलब बहुत पुराने समय से चल रही थी, आज चल रही है, भविष्य में भी यहाँ पे चलती रहेगी, ठीक है। इस चीज़ के चलते परेशान अगर आप हो रहे हो, कोई उसमें दिक्कत की बात नहीं, आप बिगिनर हो, एक बार आप मार्केट में टिकना सीख गए ना, ये आपके लिए रोज का खेल हो जाएगा। ऐसे कितने सारे लोग हैं दोस्तों जिन्होंने कोविड ये जो CRASH था ना, ठीक है, कितने लोगों ने यहाँ पे क्या कर दिया, हमेशा के लिए मार्केट को टाटा बाय बाय बोल दिया, ठीक है। एंड मैं आपको दावे के साथ कहता हूँ, ऐसे कितने सारे लोग हैं उन्होंने वापस बाजार में यहाँ पे एंट्री भी ली होगी, कब, जब सब कुछ रिकवरी हो गई होगी तो, ठीक है। अभी उनको ये एक्सपीरियंस मिल गया कि भाई हाँ मार्केट गिरता है तो ख़त्म नहीं होता, ये हम लोगों को पता था, बट गिरावट के डर के चलते उन्होंने एग्जिट यहाँ पे मार लिया। बाद में उनको प्रैक्टिकली चीज़ें देखने को मिल गई, अभी एक्सपीरियंस आ गया कि हाँ भाई सच में मार्केट खत्म नहीं होता, अब वो पैसा कमाना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें चलती रहती है, बोलते हैं ना बाजार में मतलब होल्ड करना सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। होल्ड मतलब गलत वे में मत पकड़ लेना कि खराब शेयर होल्ड करोगे 20-25 साल तो भी कुछ नहीं होने वाला है। अच्छे शेयर की हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है। तो जितना होल्ड करते हैं उतना ज़्यादा बड़ी वेल्थ यहाँ पे क्रिएट होती है, तो ये चीज़ यहाँ पे पता होनी चाहिए। एग्जिट करने से डेफिनेटली यहाँ पे कोई वेल्थ क्रिएट होती नहीं है, ये पॉइंट आप लोगों को ज़रूर पता यहाँ पे होना चाहिए। एग्जिट करना है आप ज़रूर कर सकते हो, बट कंपनी के बिजनेस को देखकर एग्जिट करना होता है कि हाँ भाई मेरे कंपनी का बिजनेस अच्छा नहीं चल रहा है, इसका ग्रोथ तो भाई अभी खत्म ही हो रहा है, कॉम्पिटिटर दूसरे ने यहाँ पे लीड ही कर लिया, अभी तो ये कंपनी मतलब पहले 100 करोड़ कमाती थी अभी 80 करोड़ कमा रहा है, भाई अभी तो 50 कमा रहे भाई ये तो बढ़ ही नहीं रहा है, then exit. फिर ऐसे वक्त में अगर NIFTY तीस हज़ार हो रहा है, चालीस हज़ार हो रहा है और फिर भी आप होल्ड कर रहे हो तो कोई सेंस की बात है ही नहीं भाई। इंडेक्स तो अपने लेवल पे बढ़ते ही रहेगा, ठीक है। हमें हमारा पोर्टफोलियो को देखना है, ये मैं बहुत बार आप लोगों को यहाँ पे कह चुका हूँ, ठीक है। तो इस चीज़ के चलते कभी डिस्टर्बेंस मतलब डिस्टर्ब होना होता नहीं है कि और बड़ी गिरावट आएगी और बड़ा यहाँ पे CRASH आएगा, ठीक है। जब बाजार भागता है ना किसी को पता भी नहीं चलता है। अभी कुछ ही टाइम पहले हम लोग अठारह हज़ार के आसपास ही मंडरा रहे थे और कब बाजार अठारह का बाईस हो गया किसी को पता भी नहीं चला। इतना फास्ट होता है दोस्तों बाजार, ठीक है। फिर उसके बाद अभी कई समय तक चलेगा नहीं, फिर चलेगा तो एकदम पच्चीस तीस हज़ार हो जाएगा, पता ही नहीं चलेगा, ठीक है। फिर बहुत सारी भीड़ आ जाएगी, अरे तीस हज़ार हो गया हो गया करके, फिर दो दो साल चलेगा ही नहीं, फिर अचानक से पैंतीस हज़ार हो जाएगा। तो ये ऐसा ही होता है, इसलिए तो मैंने सैटरडे के दिन वीडियो भी बनाया था, 250 डेज में से 230 दिन पिटाई होती है, बट 20 दिन इतने सॉलिड होते हैं कि आपका पैसा बन जाता है, ठीक है। तो बस मैं इतना ही कंक्लूजन में यहाँ पे कहना चाहूँगा कि यहाँ पे बोलते हैं ना कि डर के चलते अगर कोई एग्जिट कर रहा है बाजार में, ठीक है, आज गिरावट हुई इसलिए आप ये बातचीत कर रहे हो, तो फिर बड़ा पैसा बनने से रहा नहीं, क्योंकि ये नौटंकी तो चलती रहती है, ठीक है। एंड वो तो HDFC BANK गिरा इसी चीज़ के चलते, वो तो बड़ा हैवी वेट है, इसी चीज़ के चलते वो इंडेक्स को प्रभावित कर रहा है। आपके पास अगर वो स्टॉक नहीं है, आपके पास कोई दूसरे कंपनीज के शेयर है, तो उसका उससे कोई लिंक नहीं है, ठीक है। वो तो सेंटिमेंट खराब हो गया इसी चीज़ के चलते, वो थोड़ा बहुत प्रेशर हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। सो आशा करता हूँ जितना भी हो सके इंपॉर्टेंट मेजर पॉइंट्स थे वो तो मैंने यहाँ पे कवर करके रख दिए। एंड what next में मैंने आप लोगों को बता दिया, अभी शाम को अमेरिकन बाजार खुलेगा तो देख लेंगे कि, अ, HDFC BANK का एडीआर कैसा परफॉर्मेंस देता है, क्या कभी वहाँ पे प्रेशर है, कोई मेजर प्रेशर है, एंड DOW JONES कैसा चलता है, तो इससे भी कल का एक थोड़ा बहुत अनुमान यहाँ पे लग जाएगा। सो आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।